Rajasthan के Deoli Uniyara में ही naresh meena की गिरफ्तारी के बाद फिर से बवाल एक बार शुरू हो गया है। आपको बता दें कि मीणा के समर्थकों ने पुलिस की गाड़ियों को रोकने की कोशिश में चक्का जाम कर दिया है। Deoli Uniyara के समरावता गांव की सड़क पर भी टायर जलाए गए हैं और लोगों को खदेड़ने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे हैं। उपद्रवियों ने भी पुलिस पर हल्का पथराव किया है। और आपको बता दूं कि naresh meena के समर्थकों ने टोंक से सवाई माधोपुर जाने वाले नेशनल हाईवे 116 पर भी अलीगढ़ कस्बे के पास जाम लगा दिया है। कृषि मंत्री kirodi lal meena naresh meena के समर्थकों से बात करने भी पहुंचे हैं और इससे पहले करीब 12 बजे Deoli Uniyara विधानसभा के समरावता यानी कि टोंक के गांव से एसडीएम को थप्पड़ मारने वाले naresh meena को गिरफ्तार किया गया था। और आज हमारी चर्चा भी इसी विषय को लेकर है और आज का जो विषय है वो है जनप्रतिनिधि वर्सेस ब्यूरोक्रेसी का टकराव। विषय पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ में जुड़े हुए हैं retired RS officer Chhagan Beniwal. Chhagan ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका। साथ ही BJP प्रवक्ता से नमित जैन मेरे साथ जुड़े हैं। नमित, बहुत बहुत स्वागत है। Congress से प्रवक्ता के रूप में मेरे साथ जुड़े हुए हैं भीमराज झाकर। भीमराज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका पंजाब केसरी में। टॉपिक आप लोगों को बता दिया गया है और आज का जो हमारा डिबेट का जो चर्चा का विषय है उसकी शुरुआत कर लेते हैं। तो सबसे पहले छगन जी, क्या कुछ कहेंगे पूरा जो मामला हुआ उसको लेकर?
मैं, अ, प्रशासनिक सेवा में रहते हुए मैंने ये देखा कि ये कोई पहली घटना नहीं है। हर बार चुनाव होते रहते हैं और एरिया मजिस्ट्रेट, सेक्टर मजिस्ट्रेट मौके पे अपना काम करते हैं। चुनाव की गाइडलाइन बड़ी सख्त होती है, सैद्धांतिक रूप से बहुत सख्त निर्देश होते हैं और उनकी पालना करनी होती है अधिकारियों को, जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट के रूप में या एरिया मजिस्ट्रेट के रूप में या सेक्टर मजिस्ट्रेट के रूप में। अब ये जो अमित चौधरी जी थे, ये एरिया मजिस्ट्रेट के रूप में ड्यूटी कर रहे थे, तो उनकी ड्यूटी थी वहाँ सब कुछ स-, अ, कंट्रोल करने की।
जी।
अब ड्यूटी के दौरान एक प्रत्याशी इतना दुस्साहस कर दे कि, अ, थप्पड़ दिखाना नहीं, उसको जोर से थप्पड़ मार देना, यानी उसको भयभीत कर दिया कि भाई आप अपनी ड्यूटी नहीं कर सकते।
जी।
तो ये जो ड्यूटी से रोकने वाला जो काम है, केवल इस, इस चुनाव में ही फर्क नहीं पड़ रहा इसका, पूरे सिस्टम को कॉलेप्स करने वाली घटना है ये।
जी। जी, अ, BJP से हमारे साथ प्रवक्ता जुड़े हैं, किस तरीके से देखते हैं, किस नजरिए से देखते हैं ये जो पूरा कृत्य हुआ इसे?
देखिए जी, ये जो भी कृत्य हुआ है गलत हुआ है और, अ, ये जो, जो भी इसके दोषी है उनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। ऐसा कृत्य, ऐसी घटना, ऐसे दुस्साहस को लोकतंत्र में कहीं पर भी जगह नहीं है, चाहे वो किसी भी पार्टी से कोई भी व्यक्ति हो। इस तरह से, अ, चुनाव आयोग पर और जो हमारी कार्यपालिका है, जो हमारा प्रशासन है, उस पर इस तरह से हमला करना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। ऐसा दुस्साहस किया गया, इतना बड़ा कृत्य किया गया, उसके बाद फिर, अ, जाम लगाना, तोड़फोड़ करना, आगजनी करना, ये सब गलत, अ, धाराओं में है। और इस तरह से जो घटना हुई है बहुत गलत है और सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए इस दोषियों को।
जी, भीमराज जी क्या कुछ कहेंगे?
मैडम, इसके बारे में हम तो ये कहना चाहेंगे कि ये देश के लोकतंत्र और देश की मशीनरी और युवाओं के भविष्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है, क्योंकि आज जो लोग सड़क पे प्रदर्शन कर रहे हैं, मैंने, मैं पूरा वॉच कर रहा हूँ और मैं देख भी रहा हूँ आपके समाचार चैनलों माध्यम से, टोटल यूथ हैं। तो क्या राजनीति को अपने ये आईना दिखा रहे हैं, यूथ को ये, ये मैसेज दे रहे हैं कि इस तरह की राजनीति होनी चाहिए?
जी।
राजनीति होती है, आंदोलन होते हैं, प्रदर्शन होते हैं, धरने होते हैं, but I not like this.
ji.
हम इसका कभी समर्थन करें, हम गांधी को मानने वाले लोग हैं। आपको कोई तो अपनी मांग मनवाने, आप धरना दीजिए, आप प्रदर्शन कीजिए, आप ज्ञापन दीजिए, अधिकारियों के सामने रखिए, सीएम के सामने रखिए, गवर्नर के सामने जाइए, न्यायपालिका जुडिशरी के पास जाइए आप, पर ये, ये अच्छा संकेत नहीं है। और मैं ये कहना चाहता हूँ इस तरह की ये राजनीति ज्यादा लंबे समय चलने वाली नहीं है। दूसरा मैं कहना चाहता हूँ इसके अंदर इंटेलिजेंस फेलियर है। यदि इंटेलिजेंस को इस चीज का इनपुट था कि इस तरह की घटना हो सकती है तो इंटेलिजेंस क्या कर रही थी? और दूसरा जो पुलिस अधिकारी थे उन्होंने उस तरह को कर रहा था तो उनको थोड़ी उनकी सावधानी बरतनी चाहिए थी। क्या ये हमारी जो व्यवस्था चल रही है चुनाव आयोग,
एक सवाल मेरा आपसे है जी, अक्सर जो है कांग्रेस पार्टी हमेशा देखने को भी मिलता है, कई बार कहती है ये कि ईवीएम मशीन्स जो है उसमें खराबी के चलते, तो लगातार naresh meena इस बात को कह रहे थे कि जब वोटिंग हो रही थी उस दौरान उनका सिंबल क्लियरली दिख नहीं रहा था, जिसके चलते उन्होंने कई बार आवाज भी उठाई और वो धरने पर भी बैठे, उसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं हुई। किस तरीके से देखते हैं आप?
देखिए मैडम, ईवीएम वाला मुद्दा ठीक है, उनकी बात जो भी है उनका इश्यू है, उनकी शिकायत तो वो चुनाव आयोग को जवाब देना है और सेंट्रल गवर्नमेंट जो जिसके नीचे चुनाव आयोग है तो उनको देना है। बट आज जो डिबेट है और जो मुद्दा है आज के दिन वो ये इसमें है और इसके बाद इन्होंने युवाओं को उकसाया है।
जी।
मैं तो कहता हूँ युवाओं को किस ओर धकेल रहे हो, आखिर आप किस ओर ले जा रहे हो? जिनके पढ़ने लिखने की उम्र है, जिनको अपना व्यापार या कोई बिजनेस सेट करने की उम्र है, आप उनको उनको बरगला रहे हो, उनको उड़ा रहे हो, संपत्ति का नुकसान कर रहे हो।
तो बरगलाने का काम कौन कर रहा है, naresh meena या कोई और पार्टी की बात कर रहे हैं आप?
आखिर न, न, मैं और पार्टी नहीं, और पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं naresh meena की बात कर रहा हूँ। और पार्टी की बात यदि सर मौके पे मौजूदा जो सरकार है उससे प्रशासनिक व्यवस्था संभल नहीं रही है और कानून व्यवस्था उनसे संभल नहीं रही है।
जी। जी।
कल यदि उनको टाइम से यदि कार्रवाई की होती और टाइम से उनको सही किया होता तो आखिर क्या ये इतना देश की संपत्ति का, राज्य की संपत्ति का और प्रशासनिक मशीनरी को परेशान होने का नुकसान अपने को झेलना नहीं पड़ता। मैं तो इतना कहना चाहूंगा कि कानून व्यवस्था rajasthan के अंदर फेलियर है। और इसी तरह कल हमारे क्यों सर हमारे Congress प्रत्याशी है डॉक्टर रत्ना चौधरी, उस पर भी BJP कार्यकर्ताओं ने गाड़ी चढ़ाने का प्रयास किया था।
जी, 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 जी,
मैं कल भी डिबेट के अंदर पूछा था क्या उस पर भी कोई कार्रवाई हुई है क्या, और यदि वो संगठन का कार्य करता है तो क्या BJP अपने संगठन में उसके ऊपर कोई कार्रवाई करेगी? तो मैडम आज के दिन है वो व्यवस्था फैले। और जो ये तो ठीक है इन्होंने बरगला के युवा को बोला, जो प्रशासनिक अधिकारी है वो मैडम पढ़ लिख के गया है और उस पोस्ट पे पहुंचा, उन पे बड़ी जिम्मेदारी है। और उसको मैं तो कहता हूँ उसने आपा नहीं खोया। कई बार अधिकारी इसके अंदर होता है कोई मान लीजिए दबाव आ जाता है और आपा खो देता है, बट इश्यू क्या रहा है ये तो बाद में पता चलेगा। पर इस तरह की हरकत करना ओछी मानसिकता का प्रदर्शन है naresh meena.
जी।
जी मैडम।
मेरा सवाल नमित जी आपसे है कि अशोक गहलोत जी का एक स्टेटमेंट जो है वायरल हुआ जिसमें वो कह रहे थे कि naresh meena को बहकाने का काम किया है BJP पार्टी ने, किस तरीके से देखते हैं आप, क्या कुछ कहेंगे?
जी, अशोक गहलोत जी पूरे चुनाव में कहीं नहीं दिखे। वो एक मुख्यमंत्री रह चुके rajasthan के, अभी दस महीने पहले हटे हैं। उनको ये बयान शोभा नहीं देता है, बल्कि वो वहां की जनता से अपील करते कि शांति बनाए रखे। इस तरह की जो घटना है वो अच्छी नहीं है लोकतंत्र के लिए, देश के लिए, राज्य के लिए। और ये जो भी घटना हुई है वो गलत हुई है। थप्पड़ कांड जो है बहुत गलत हुआ, और उसके बाद जो आगजनी हुई, तोड़फोड़ हुई, जो दंगे का रूप देने की कोशिश की गई, वो सब गलत है। अशोक गहलोत जी को ये बोलना था।
जी।
जबकि आप देखिए naresh meena जी जो है, naresh meena ने बताया, कल भी ये कहा, आज भी ये कहा कि हरीश मीणा जो डीजीपी कांग्रेस के सांसद है, पूर्व डीजीपी, वो मुझे जान से मार, मारने की कोशिश कर रहे हैं, वो मुझे जान से मारना चाहते हैं।
जी।
एक बार नहीं तीन तीन बार आरोप लगाया। और ये कांग्रेस पार्टी का आपसी संघर्ष है, ये इनका आंतरिक संघर्ष है। आप देखिए पिछले दो महीने से हो रहा है ये, ये आज की घटना तो कल की घटना तो उन्होंने अधिकारियों पे की, मैं खुद वहां चुनाव के दौरान वहां पे था।
जी।
तो ये अमूमन अशोक गहलोत जी, डोटासरा जी और पायलट जी, ये तीनों नामांकन रैली में गए थे कांग्रेस प्रत्याशी की में। वहां naresh meena सैकड़ों समर्थकों के साथ कंधे पे उठाकर उनको वहां उनके पांडाल तक लेकर आए थे। उस दिन भी उन्होंने कुछ नहीं कहा, हंसकर निकल दिए। तो इनका आपसी संघर्ष है, ये रोकना चाहिए था। और ये जो विचारधारा है naresh meena की अकेले की नहीं है, ये कांग्रेस की विचारधारा है। कांग्रेस से अभी तो निकल गए हैं वो, इन मीन तीन दिन हुए हैं कांग्रेस से बाहर आए हुए, और ये कांग्रेस पार्टी की विचारधारा है। मेरे मित्र भीमराज जी जवाब दे, कांग्रेस में ऐसे ऐसे लोग भरे पड़े हैं क्या जो थप्पड़ मार दे अधिकारी को, या आपको जवाब देना चाहिए? कानून व्यवस्था संभाली हुई तभी तो संभली हुई है। कल जब तक चुनाव नहीं हो जाते, चुनाव आयोग की गाइडलाइन के हिसाब से उन पर नजर बनाए रखी थी, वहां फोर्स तैनात कर दी गई थी, लेकिन फिर भी इन लोगों ने गुस्ताखी करी, रात को आगजनी करी, फिर वहां से भगा कर ले गए।
लेकिन कहीं ना कहीं एक बड़ा फेलियर दिख रहा है BJP सरकार का।
क्योंकि
आप देखिए, एक तरफ बात होती है कि चुनाव आयोग हमेशा ये प्रयासरत रहता है कि शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हो, तो वहीं दूसरी तरफ जो ये घटना हुई और उसके बाद में आगजनी जैसी घटना हुई। और इवन अगर अभी की बात करें, जो लेटेस्ट अपडेट ये है कि naresh meena की गिरफ्तारी के बाद भी माहौल अभी तक गरमाया हुआ है और पुलिस प्रशासन के ऊपर पथराव हो रहा है। तो ये तो कहीं ना कहीं BJP की सरकार का फेलियर दिखाई दे रहा है कि पुलिस प्रशासन कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा है समर्थकों को, समर्थक काफी ज्यादा हावी हो रहे हैं पुलिस प्रशासन पर।
जी नहीं, ऐसा नहीं है मैडम। वहां की स्थिति यह है कि जितने भी जो उपद्रव कर रहे हैं, जो लड़के हैं, जो युवा है, वो लोकल नहीं है, न Tonk के हैं, न सवाई माधोपुर के हैं, और ना ही Deoli Uniyara विधानसभा के हैं। अभी अभी उनको डिटेन किया गया है, कल भी उनको डिटेन किया गया था। नब्बे प्रतिशत लड़के जो युवा है, जो उपद्रव कर रहे हैं, वो बाहर से आए हुए हैं, कोई कोटा से, कोई झालावाड़ से, कोई जयपुर से, यानी सब बाहर के हैं और अलग-अलग जगहों से अलग-अलग जगह पे डेरा डाले हुए, वो सब रात को पहुंचे हैं।
और वहां की लोकल जनता को समझा दिया गया था। लोकल जो वहां के गांव वाले हैं अभी भी वो कह रहे हैं हमने कोई गलती नहीं करी, हम हमारा धरना दिए हुए थे, naresh meena वहां धरने में आए, उन्होंने कहा इस गांव के साथ ऐसा हुआ, जबकि गांव वालों का और स्थानीय निवासियों का इसमें कोई लेना देना नहीं है। वो तो फूट फूट कर रो रहे हैं अभी।
लेकिन वहां के लोगों का आरोप है कि वो शांतिपूर्वक तरीके से जो है अपना भोजन ले रहे थे, उस दौरान जबरदस्ती पुलिस ने जो है घर में घुसकर मारपीट करी, महिलाओं के साथ मारपीट करी गई है, इस तरीके के गंभीर आरोप लग रहे हैं।
जी जी, ऐसा वहां के स्थानीय निवासियों का नहीं है। जिन लोगों ने आरोप लगाए थे उनके पास अभी पुलिस पहुंची, वो है ही नहीं वहां पर, वो लोग बाहर के थे, स्थानीय निवासी पहले घर चले गए, जबकि स्थानीय निवासी आरोप लगा रहे हैं कि naresh meena के समर्थकों ने हमारी पचास से ऊपर गाड़ियां जला दी, हमारे मकानों को जला दिया।
जी।
वहां के निवासी तो छोटा सा गांव है समरावता, मैं खुद गया था वहां चुनाव प्रचार के दौरान, बहुत छोटा सा गांव है, धानी जैसा गांव है, वहां तो बहुत कम लोग हैं, लेकिन बाहरी लोग आकर और सर्व समाज के लोग वहां रहते हैं, ऐसा नहीं है एक समाज के रहते हैं, सर्व समाज के लोग वहां रहते हैं और अभी भी वो सब लोग शांति की अपील कर रहे हैं और डरे हुए हैं।
जी। जी, लौटेंगे नमित आपके पास। जी, उससे पहले मेरा अगला सवाल जो है
एक मिनट, एक मैडम, मैडम मैं जवाब देना चाहूंगा, एक सेकंड मैडम।
जी।
अभी मेरे मित्र जवाब दे रहे थे कि उनको अपील करनी चाहिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के, वो rajasthan के तीन बार सीएम रह चुके हैं, सेंटर में मिनिस्टर रह चुके हैं।
जी।
पहले मैं ये कहना चाहूंगा, अपील तो मुख्यमंत्री और BJP किसी नेता की तरफ से तो आई नहीं। किरोड़ी जी वहां गए, उन्होंने कोई शांति की अपील अभी तक तो की नहीं, नहीं उनका कोई बाइट आई इस तरह की। दूसरा मैं कहना चाहता हूँ कि यदि naresh meena Congress की रैली में एक सेकंड समझाइश का प्रयास मैडम एक दिखा तो दीजिए कि मैंने लड़कों को ये समझाया, कहीं कहे तो सही कि शांति बनाए रखिए, मैं आपके लिए ये कर रहा हूँ, आपके लिए वो कर रहा हूँ, वो कहीं तो दिख नहीं रहे।
लेकिन kirodi lal meena जी समझाइश का प्रयास कर रहे हैं मौके पर। जी।
दूसरा मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अभी मेरे मित्र कह रहे कोटा झालावाड़ बारह से लोग हैं, तो इंटेलिजेंस क्या करे, इंटेलिजेंस के क्या इनपुट थे कई इस तरह की यदि कुछ हुआ तो अशांति फैलेगी, उपद्रव होगा तो कौन संभालेगा। दूसरा मैं पूछना चाहता हूं कि यदि आज के दिन यदि फेलियर है तो इंटेलिजेंस का फेलियर और पुलिस का है, तो पुलिस का कहीं दिख नहीं रही है और उसको अंदर जाने वीडियो दिखा रहे हैं क्या अंदर जाने दिया रहा है। और ग्रामीण ये कह रहे हैं, वहां के भी कह रहे थे कि कुछ नहीं हुआ, तो ग्रामीण ये कह रहे हैं कि पुलिस ने हमारे घरों के आके हमारे को मारा पीटा, लोग अपने पशुओं को बांध रहे उनको पीटा, सो रहे लोगों को पीटा, महिलाओं को पीटा। तो ये तो वो जनता कह रही है ना कि हमने देखा ही नहीं। दूसरा कहना चाह रहे हैं कि ये कह रहे हैं Congress के अंदर ऐसा है, Congress से Congress की रैली में naresh meena आए थे ना, तो कोई उपद्रव नहीं होता, वो आए अपनी कोई बात रखनी रखी और चल दिए, बस बात खत्म, उनको अपना परिचय देना था।
जी, प्रशासन इस, इस बिल्कुल आपके इस, जी।
सुनो एक सेकंड, दूसरी मैं कह रहा हूँ कि यदि BJP के अंदर ऐसे नेताओं पे यदि कार्रवाई होती तो इस तरह के देखना नहीं था। मदन दिलावर ने आदिवासियों के लिए क्या बोला था, कितनी घिनौनी बात बोली थी, मेरे को तो इस चैनल पे बताते हुए शर्म आ रही है। लोग इनके घर पे आए थे कि हमारा सैंपल डीएनए चेक कीजिए, उस दिन आपकी जबान कहाँ चली गई, उस दिन आप चुप क्यों थे, कार्रवाई करते। मैं तो कहना चाहता हूं कि Congress ने उसको आईना दिखा दिया कि हमारे यहाँ हमारे सिस्टम से चलोगे, हमारी रीति नीति से चलोगे और एस शांति के रास्ते पे चलोगे, अहिंसा के रास्ते पे चलोगे तो Congress में रहोगे। हमने बाहर का रास्ता दिखा दिया, वो अपने अब निर्दलीय प्रत्याशी है, कोई Congress पार्टी की थोड़ी प्रत्याशी है, Congress ने तो बाहर का रास्ता दिखा दिया।
उसको पहले भी बाहर का रास्ता दिखाया था। तो ये कहानी है, Congress का नहीं है, BJP का फेलियर है, सरकार का फेलियर है।
छगनलाल जी, आप किस तरीके से देखते हैं लगातार जिस तरीके से ये आरोप लग रहे हैं, लगातार एक, एक कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल ये भी है कि जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनकी कार्य प्रणाली पर भी बड़ा सवाल उठ रहा है, क्योंकि देखिए वहां पर मौजूदगी रही और लगातार naresh meena ने खुद ने ही आरोप लगाए थे कि वहां पर जबरन मतदान कराया जा रहा था अधिकारियों की मौजूदगी में।
ये, ये जो naresh meena के जो आरोप हैं, ये एक अपराधी के आरोप हैं। एक्चुअली वहाँ पे जो ड्यूटी होती है जिन अधिकारियों की, वो वहाँ के निवासी नहीं होते। अधिकतर 90% अधिकारी ऐसे होते हैं जो वहाँ के निवासी नहीं है।
जी।
उनका उसे, अ, चुनाव के, अ, जो प्रच-, जो कुछ रिजल्ट है उससे उनका कोई वास्ता नहीं होता। उनका तो केवल फेयर और फ्री इलेक्शन कराने का टारगेट है और जो चुनाव आयोग के निर्देश है उनकी पालना कराने का उनका, अ, पर-, पर्पज है। वो नौकरी कर रहे हैं वहाँ, इसका मतलब वो वहाँ, वहाँ के रहने वाले नहीं है। तो जो आदमी रहने वाला नहीं है उसका डायरेक्ट कोई इंटरेस्ट जुड़ा हुआ नहीं है। इसलिए naresh meena जी के कोई अगर आरोप है कि भाई वो कुछ कर रहे थे तो वो बिल्कुल निराधार है, क्योंकि उनका इंटरेस्ट नहीं है। उनका इंटरेस्ट है फेयर और फ्री इलेक्शन कराना, और फेयर और फ्री इलेक्शन कराने में कोई बाधा डाल।